सब्सक्राइब करें गुरुजी वर्ल्ड और बेल आइकन को प्रेस करें सबसे पहले सिलेक्शन के लिए।
जय हिंद साथियों, आप सभी का स्वागत करता हूँ आप सभी के अपने चैनल गुरुजी वर्ल्ड में। साथियों, आज की इस क्लास में सामान्य ज्ञान के 50 अति महत्वपूर्ण प्रश्न हम लोग देखेंगे और ये 50 ऐसे क्वेश्चंस होंगे जो इसमें से कई सारे क्वेश्चंस आप लोग देखेंगे अपने रियल परीक्षा में। तो परीक्षा होने से पहले इन सभी प्रश्नों को आप सभी लोग तैयार कर लेंगे तो परीक्षा आपकी बहुत ही आराम से फतेह हो जाएगी। पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर यहाँ पर है कि भारत के निम्नलिखित में से किस शहर का उपनाम सिटी ऑफ जॉय है? तो जल्दी से कर दीजिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका क्या होगा। तो आपको यहाँ पर साथियों ध्यान ये रखना है कि सिटी ऑफ जॉय किसे कहा जाता है? कोलकाता को कहा जाता है। अच्छा, कोलकाता को एक और भी कुछ कहा जाता है, पूर्वी भारत का प्रवेश द्वार किसे कहा जाता है? तो कोलकाता को पूर्वी भारत का प्रवेश द्वार कहा जाता है और कोलकाता को ही सिटी ऑफ जॉय कहा जाता है। तो ये दोनों ही बातें आप लोग ध्यान रखेंगे। बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। अब उसके बाद देखिए आपसे पूछा जाएगा कि ईटानगर जो है वो किसकी राजधानी है, किस राज्य की राजधानी ईटानगर है? अरुणाचल प्रदेश की, मणिपुर की, असम की या हरियाणा की? तो अगर साथियों यहाँ पर हम लोग बात करते हैं हरियाणा की राजधानी क्या है तो, तो चंडीगढ़ है, असम की राजधानी क्या है तो दिसपुर है और मणिपुर की राजधानी क्या है? इम्फाल है। अब बचा क्या साथियों? अरुणाचल प्रदेश बचा, तो अरुणाचल प्रदेश की राजधानी क्या हो जाएगी? ईटानगर हो जाएगी। ये बात आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न है कि किस आधुनिक भारतीय राज्य में कोंकण, मराठवाड़ा और विदर्भ के क्षेत्र स्थित हैं, बताइए। तो कहां पर है? कर्नाटक में है, मध्य प्रदेश में है, गुजरात में है, महाराष्ट्र में है। तो आंसर आपका महाराष्ट्र के साथ जाएगा। आपको ध्यान रखना है कोंकण है, मराठवाड़ा है और विदर्भ जैसे क्षेत्र साथियों कहां पर हैं? तो महाराष्ट्र में है। अब उसके बाद देखिए अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है कि वर्ष 2014 में किस राज्य का जन्म हुआ था? तो किस राज्य का गठन साथियों 2014 में किया गया था, बताने की कोशिश करेंगे आप सभी लोग। तो अगर हम लोग यहाँ पर बात करें, आप सभी लोग जानते हैं कि तेलंगाना दिवस साथियों 2 जून को मनाया जाता है और 2 जून 2014 को तेलंगाना एक नए राज्य के रूप में उभर कर आया, एक नए राज्य का गठन किया गया तेलंगाना का 2014 में। अगर बात करें तेलंगाना की राजधानी क्या है तो हैदराबाद है। अच्छा, तेलंगाना राज्य जो अलग हुआ है वो किस राज्य से, किस राज्य से अलग हुआ था? तो आंध्र प्रदेश से अलग करके बनाया था तेलंगाना, ये बात भी आपसे पूछी जा सकती है। उसके बाद देखिए कि निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय रिजर्व बैंक का कार्यक्षेत्र के अधीन नहीं है, बताइए भाई। चलिए देखिए, अगर हम लोग यहाँ पर बात करें कि भारतीय रिजर्व बैंक की, तो मुद्रा जारी करने वाला बैंक है भारतीय रिजर्व बैंक, बिल्कुल सही। अंतिम विकल्प के रूप में ऋणदाता है भारतीय रिजर्व बैंक, तो बिल्कुल सही। सरकार के लिए एक बैंकर के रूप में कार्य करता है भारतीय रिजर्व बैंक, तो बिल्कुल सही। तो जनता के लिए क्या बैंकर है? तो जनता से साथियों कोई नहीं इसका लेना देना। तो इसलिए आंसर आपका किस ऑप्शन के साथ जाएगा? ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएगा, यानी कि जनता के लिए एक बैंकर का कार्य नहीं करता है। तो जिन लोगों का भी आंसर यहां पर ऑप्शन नंबर ए है बिल्कुल करेक्ट है। कब इसकी स्थापना हुई? तो 1 अप्रैल 1935 को इसकी स्थापना की गई। ये बैंकों का बैंक कहलाया जाता है और इसका मुख्यालय साथियों मुंबई में स्थित है। उसके बाद देखिए भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर का कार्यालय कहां पर स्थित है, बताइए। चलिए भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर का कार्यालय कहाँ पर स्थित है? इनडायरेक्टली आपसे पूछा जा रहा है कि भारतीय रिजर्व बैंक का कार्यालय कहाँ पर स्थित है, तो मैं आपको बता चुका हूँ मुंबई में इसका कार्यालय, मुंबई में इसका कार्यालय स्थित है या हेडक्वार्टर स्थित है, कुछ भी हम लोग कह सकते हैं, ठीक है। चलिए अब उसके बाद देखिए अगला प्रश्न है कि भारतीय स्टेट बैंक की स्थापना कब हुई थी, आपसे पूछा जा रहा है पंद्रह सौ इक्यावन में, सॉरी उन्नीस सौ इक्यावन में, अठारह सौ इक्यावन में, उन्नीस सौ अड़तालीस में, अठारह सौ छह में। तो आपको ध्यान क्या रखना है साथियों कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की जब बात करते हैं तो यह भारत का सबसे बड़ा और सबसे पुराना बैंक है, ठीक है। यहाँ पर अगर बात करें तो 1806 में इसकी स्थापना हुई थी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की या भारतीय स्टेट बैंक की। तो जिनका भी आंसर यहाँ पर है ऑप्शन नंबर डी के साथ, तो बिल्कुल करेक्ट है भाई, बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। उसके बाद देखिए कि bank of Madras, bank of Calcutta, bank of Bombay, इसका विलय करके किस बैंक का गठन किया गया। तो इन तीनों बैंकों को मिलाकर साथियों किस बैंक का गठन किया गया है, तो इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया का गठन किया गया है, ये बात आपको ध्यान रखना है। तो जिनका भी आंसर यहाँ पर है ऑप्शन नंबर सी के साथ, तो बिल्कुल करेक्ट हो जाता भाई, बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। उसके बाद देखेंगे अगले नंबर का प्रश्न है कि बैंक दर, आपने बहुत सुना होगा कि ये बैंक दर आखिर होता क्या है, आपको बताना है। चलिए तो गैर अनुसूचित बैंक के द्वारा व्यक्तियों को दिए गए अपने ऋणों पर लगाई जाने वाली ब्याज दर नहीं, निजी क्षेत्र के बैंक द्वारा वाणिज्यिक बैंक को दिए गए अपने ऋणों पर लगाई जाने वाली ब्याज दर नहीं, अनुसूचित वाणिज्यिक बैंकों द्वारा निजी क्षेत्र के बैंकों को दिए गए अपने ऋणों पर लगाई जाने वाली ब्याज दर नहीं, केंद्रीय बैंक के द्वारा वाणिज्यिक बैंकों को दिए गए अपने ऋणों पर लगाई जाने वाली ब्याज दर, तो ये बिल्कुल सही आपका हो जाएगा। आंसर आपका जो जाएगा ऑप्शन नंबर डी के साथ जाएगा। यानी कि बैंक रेट किसे कहा जाता है, बैंक दर किसे कहा जाता है, केंद्रीय बैंक के द्वारा वाणिज्यिक बैंकों को दिए गए अपने ऋणों पर लगाई जाने वाली ब्याज दर को ही साथियों क्या कहा जाता है, बैंक दर कहा जाता है। उसके बाद देखिए माल एवं सेवा कर परिषद के पहले अध्यक्ष कौन थे, आपसे पूछा जा रहा है, बताइए। चलिए यहां पर साथियों आंसर आपका किस ऑप्शन के साथ जाएगा बताने की कोशिश कीजिए। चलिए भाई, राजनाथ सिंह या अरुण जेटली या प्रकाश जावड़ेकर या सुरेश प्रभु। तो आंसर यहाँ पर साथियों जल्दी से बताइए इसका राइट आंसर अरुण जेटली इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्या होगा? अरुण जेटली इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट, यानी कि जीएसटी परिषद के पहले अध्यक्ष कौन थे, तो अरुण जेटली थे। उसके बाद देखिए जीएसटी लागू करने वाला कौन सा देश था, यानी कि सबसे पहला कौन सा देश था, ये आपसे पूछा जा रहा है, बताइए। चलिए तो जीएसटी लागू करने वाला साथियों अगर बात करें उन्नीस सौ चौवन में सबसे पहले जो जीएसटी लागू की गई थी वो सबसे पहले फ्रांस में लागू की गई थी, इसलिए आंसर आपका किस ऑप्शन के साथ जाएगा, ऑप्शन नंबर बी के साथ जाएगा। और जिनका भी आंसर यहाँ पर बी है तो बिल्कुल करेक्ट है। अब उसके बाद देखिए कि एकल महिला पेंशन योजना शुरू करने वाला पहला भारतीय राज्य कौन सा है, बताइए। एकल महिला पेंशन योजना शुरू करने वाला पहला भारतीय राज्य जो है वह महाराष्ट्र है, गुजरात है, दिल्ली है या तेलंगाना है। तो साथियों तेलंगाना है। तेलंगाना के बारे में अभी मैंने आपको बताया था कि 2 जून 2000।
को इसका गठन किया गया। कहाँ से किया गया इसका? आंध्र प्रदेश को अलग करके एक नया राज्य बनाया गया। राजधानी इसकी क्या है? तो हैदराबाद इसकी राजधानी है। अब उसके बाद देखेंगे नेक्स्ट नंबर का प्रश्न है कि निम्नलिखित में से स्वच्छ भारत के विषय में क्या सही है? स्वच्छ भारत के विषय में साथियों क्या सही है, ये आपसे पूछा जा रहा है, बताने की कोशिश कीजिए, बताइए। तो अगर बात करें 2 अक्टूबर 2014 को लॉन्च की गई इसको साथियों, तो 2 अक्टूबर इसको तो नहीं, 2 अक्टूबर 2015 को लॉन्च की गई, 2015 यहाँ पर लिखा है, तो 2 अक्टूबर 2015 को लॉन्च की, ये गलत हो जाएगा। यहाँ पर 2 अक्टूबर 2014 लिखा होना चाहिए था, तो ये गलत है। उत्तर पूर्वी राज्य इस मिशन के हिस्से नहीं है, तो ये बात भी गलत है साथियों। अगर बात करें इसे संपूर्ण स्वच्छता प्राप्त करने के लिए लॉन्च किया गया, तो ये बात बिल्कुल सही लग रही है। ये केवल ग्रामीण क्षेत्र के लिए तो ऐसा भी नहीं है। तो कुल मिलाकर स्वच्छ भारत मिशन के विषय में क्या सही है, ऑप्शन नंबर सी वाला कथन बिल्कुल सही है। उसके बाद देखिए स्वच्छ भारत मिशन साथियों कब शुरू किया गया, पंद्रह में, चौदह में, चौदह में या 2015 में बताइए। तो आपको अभी मैंने आपको क्या बताया था कि 2 अक्टूबर 2014 को स्वच्छ भारत मिशन साथियों शुरू किया गया। तो जिनका भी आंसर यहाँ पर है ऑप्शन नंबर बी के साथ, तो बिल्कुल करेक्ट है। अब उसके बाद देखेंगे अगले नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आपसे पूछा यह जा रहा है कि आयुष्मान भारत योजना के बारे में इनमें से कौन सा कथन सही नहीं है। तो आयुष्मान भारत योजना के बारे में इनमें से कौन-कौन से कथन सही हैं? तो आयुष्मान भारत एक राष्ट्रीय स्वास्थ्य सुरक्षा योजना है, तो बिल्कुल सही। वरिष्ठ नागरिक स्वास्थ्य बीमा योजना को इस योजना के तहत शामिल नहीं किया गया है, तो भाई वरिष्ठ नागरिक भी इसमें शामिल हैं, ये आपका क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। इस योजना के तहत प्रति परिवार 5 लाख वार्षिक कवरेज का निर्धारित लाभ प्राप्त कर, करेगा, तो ये बात बिल्कुल सही है। राष्ट्रीय स्वास्थ्य बीमा योजना को आयुष्मान भारत योजना में शामिल कर दिया गया है, तो बात बिल्कुल सही है। जो बात गलत है, कथन जो गलत है वो ऑप्शन नंबर बी वाला कथन गलत है, और यही आपसे पूछा गया था कि कौन सा कथन सही नहीं है, तो आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी के साथ जाएगा। निम्नलिखित में से कौन कर्नाटक संगीत की त्रिमूर्ति में से एक है? तो साथियों अगर बात करें कर्नाटक संगीत की त्रिमूर्ति में तीन व्यक्ति आते हैं। कितने व्यक्ति आते हैं साथियों कर्नाटक संगीत की त्रिमूर्ति में? तीन व्यक्ति आते हैं। तो पहले साथियों आप लोग ध्यान रखेंगे त्यागराज, उसके अलावा मुथुस्वामी दीक्षिता आती हैं और श्यामा शास्त्री आते हैं। तो यहाँ पर मैंने त्यागराज का नाम बताया, तो कर्नाटक संगीत की त्रिमूर्ति में त्यागराज एक नाम हो जाएगा, दूसरा नाम मुथुस्वामी दीक्षिता हो जाएगा और तीसरा नाम श्यामा शास्त्री हो जाएगा। तो ये बात आपको ध्यान रखना है। अगर बात करें साथियों कर्नाटक शैली का पिता किसे कहा जाता है, तो पुरंदर दास को कर्नाटक शैली का पिता कहा जाता है, यह बात भी आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देखिए पंडित जसराज किस क्षेत्र में प्रख्यात हैं, बताइए किस क्षेत्र के लिए जाने जाते हैं पंडित जसराज, आपसे पूछा जा रहा है। तो शास्त्रीय नर्तक के रूप में, सितार वादक के रूप में, तबला कलाकार के रूप में, शास्त्रीय संगीतकार के रूप में। तो आंसर आपका जो जाएगा वो शास्त्रीय संगीतकार के रूप में जाएगा, यानी कि पंडित जसराज का संबंध जो है वो शास्त्रीय संगीत से है। चलिए उसके बाद देखिए साथियों, अगले नंबर का प्रश्न है कि स्पाओ नृत्य भारत के किस क्षेत्र से संबंधित है? यानी कि स्पाओ नृत्य कहाँ पर किया जाता है? कच्छ में, लद्दाख में, सौराष्ट्र में या बुंदेलखंड में? तो आंसर आपका जो जाएगा वो लद्दाख के साथ जाएगा। यानी कि आपको ध्यान रखना है स्पाओ नृत्य साथियों लद्दाख में किया जाता है, इसलिए आंसर आपको ऑप्शन नंबर बी के साथ जाएगा। और जिनका भी आंसर यहाँ पर बी है तो बिल्कुल करेक्ट है। चलिए उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न है कि डोलू कुनिता क्या पूछा जा रहा है? डोलू कुनिता साथियों किस राज्य के लोक नृत्य का एक रूप है? असम के, पश्चिम बंगाल के, छत्तीसगढ़ के या कर्नाटक के? तो आंसर आपका किस ऑप्शन के साथ जाना चाहिए? कर्नाटक के साथ जाना चाहिए। यानी कि कर्नाटक के अगर लोक नृत्य की बात करें तो डोलू कुनिथा ये कर्नाटक का लोक नृत्य है, ये आप लोग ध्यान रखेंगे। अब उसके बाद देखिए अगला प्रश्न है कि नाट्यशास्त्र जो कि नाटकीय कला के विषय में एक प्रसिद्ध ग्रंथ है, किसने लिखा था? हर्षवर्धन ने, भरत मुनि ने, कालिदास ने या विष्णु शर्मा ने? बताइए क्या होगा साथियों इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर बताने की कोशिश करेंगे आप सभी लोग। देखिए नाट्यशास्त्र के बारे में अगर बात करें तो इसमें रंगमंच है, नृत्य के बारे में लिखा है, संगीत के बारे में लिखा हुआ है और इसके साथ लेखक कौन है तो भरत मुनि आप लोग ध्यान रखेंगे। भरत मुनि इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर हो जाता है भरत मुनि। ठीक है, तो जिनका आंसर यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी के साथ है तो बिल्कुल करेक्ट आंसर है आपका। अब उसके बाद देखेंगे नेक्स्ट नंबर का प्रश्न है कि पुदुचेरी का लोक नृत्य कौन सा, इनमें से पुदुचेरी का लोक नृत्य आपसे पूछा जा रहा है, बताइए भाई। तो कापालिक है, सत्रिका है, गराडी है या करगा है? तो आपको ध्यान रखना है गराडी का नाम ध्यान रखना है। गराडी साथियों एक लोक नृत्य है और कहाँ का लोक नृत्य है तो पुदुचेरी का लोक नृत्य है। उसके बाद देखिए कि इनमें से किस संगीत वाद्य यंत्र में कीबोर्ड होता है, तो कौन से वाद्य यंत्र में साथियों कीबोर्ड होता है आपसे पूछा जा रहा है, बताइए भाई। तो घटम में, संतूर में, हारमोनियम में या शहनाई में? तो हारमोनियम में साथियों क्या होता है आप लोग ध्यान रखेंगे, एक कीबोर्ड की तरह होता है तो हारमोनियम में ही होता है। ठीक है, उसके बाद देखेंगे अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर कि ईस्टर का त्यौहार में से किस दिन मनाया जाता है, बताइए। जो ईस्टर का त्यौहार होता है साथियों, ठीक है, जिसको हम लोग ईस्टर संडे भी कहते हैं, ये ईसाइयों का एक धार्मिक त्यौहार होता है। ठीक है, अगर बात करें साथियों ये रविवार को मनाया जाता है, चूंकि ईस्टर के त्यौहार को क्या कहा जाता है, ईस्टर संडे भी कहा जाता है, तो ये संडे अर्थात रविवार को ही मनाया जाएगा। उसके बाद देखेंगे अगले नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, आपसे पूछा जा रहा है कि कब को प्रकाश का त्यौहार कहा जाता है, किसको प्रकाश का त्यौहार कहा जाता है, क्रिसमस को, मकर संक्रांति को, दिवाली को या गुड़ी पड़वा को, बताइए। चलिए, तो प्रकाश का त्यौहार साथियों किसे कहा जाएगा, जिसमें दिए वगैरह जलाए जाएंगे और दिए वगैरह दीपावली में जलाए जाते हैं, यानी कि दिवाली में मनाए जाते हैं। तो साथियों इसको हम लोग क्या कह सकते हैं, प्रकाश का त्यौहार कहा जा सकता है। तो जिनका भी आंसर यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी है तो बिल्कुल सही है। ठीक है, आप सभी लोग जानते हैं कि भगवान राम चौदह वर्ष के वनवास के बाद साथियों अयोध्या वापस आए थे और इसी के उपलक्ष्य में जो भी नगर में जो भी लोग रहते थे उन्होंने दीपों को जलाया था और उनका स्वागत किया था। उसके बाद देखिए कि किस भारतीय राज्य में सामाजिक त्यौहार छापा मेला, क्या छापर मेला साथियों, छापर मेला आयोजित किया जाता है बिहार में, पंजाब में, ओडिशा में या गुजरात में, बताइए। छापर मेला साथियों कहाँ पर किया जाता है? तो आप लोग ध्यान रखेंगे पंजाब में किया जाता है। पंजाब में छापर मेले का आयोजन किया जाता है। पंजाब के लुधियाना जिले में छापर मेले का आयोजन किया जाता है, ये बात आपको ध्यान रखना है। तो जिनका भी आंसर साथियों यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी है तो बिल्कुल करेक्ट है। उसके अलावा साथियों अगर बात करें तीज, ये कहाँ पर मनाया जाता है त्यौहार? तो ये भी पंजाब में मनाया जाता है। तीज है, टीका है, गुरु पर्व है, लोहड़ी है, ये सब पंजाब के त्यौहार है, ये बात आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देखिए साथियों अगले नंबर का प्रश्न है कि भारत की कोर सेक्टर इंडस्ट्रीज में निम्नलिखित में से क्या शामिल नहीं है? तो भारत की कोर सेक्टर इंडस्ट्रीज में क्या-क्या शामिल है? तो कच्चा तेल शामिल है, उर्वरक शामिल है, सीमेंट शामिल है, लेकिन चीनी शामिल नहीं है। अब नहीं है तो यही आपका राइट आंसर हो जाता है। उसके बाद देखिए Tata iron and steel company यानी कि टिस्को का निगमन किस वर्ष किया गया, आपसे पूछा जा रहा है, बताइए। चलिए तो क्या इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर हो सकता है? आपको ध्यान रखना है साथियों, Tata iron and steel company जिसको टिस्को के नाम से भी जाना जाता है, ये कंपनी है, ठीक है। अगर बात करें साथियों इसकी, इसका जो स्थापना की गई, इसकी कब स्थापना की गई? 1907 में इसकी स्थापना की गई, या इसका निगमन कब किया गया? 1907 में इसका निगमन किया गया। कहाँ पर है साथियों? तो झारखंड में स्थित है, ये बात भी आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न है कि किस शहर को भारत की वाणिज्यिक राजधानी के रूप में जाना जाता है? तो किस शहर को साथियों भारत की वाणिज्यिक राजधानी के रूप में जाना जाता है? बेंगलुरु को, मुंबई को, चेन्नई को या नई दिल्ली को, बताइए। तो आपको ध्यान क्या रखना है, मुंबई यहाँ पर आप लोग ध्यान रखेंगे। भारत की वाणिज्यिक राजधानी के रूप में किसे जाना जाता है? तो मुंबई कहा जाता है। तो अगर आपका आंसर यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी है तो बिल्कुल करेक्ट है। उसके बाद देखिए कि बजाज ऑटो एक संयुक्त क्षेत्र का उद्योग है, एक सार्वजनिक क्षेत्र का उद्योग है, या ये एक निजी क्षेत्र का उद्योग है, या ये एक सहकारी उद्योग का क्षेत्र है। चलिए तो फटाफट साथियों इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप लोग करेंगे। क्या इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट होगा? तो बजाज ऑटो की जब हम बात करते हैं साथियों तो ये भारत की सबसे बड़ी निजी दो पहिया वाहन निर्माता कंपनी है। इस कंपनी का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो पुणे में इसका मुख्यालय स्थित है। इस कंपनी की स्थापना साथियों 1945 में किसने की थी? जमना लाल बजाज ने की थी बजाज ऑटो की स्थापना। तो ये सारी बातें आप लोग ध्यान रखेंगे। उसके बाद देखेंगे नेक्स्ट नंबर का क्वेश्चन है कि भारत ने सिक्के की दशमलव प्रणाली को कब बदला? उन्नीस सौ सत्तावन में, जुलाई उन्नीस सौ सत्तावन, अप्रैल उन्नीस सौ सत्तावन, जून उन्नीस सौ सत्तावन या अगस्त उन्नीस सौ सत्तावन, बताइए। तो आपको ध्यान क्या रखना है साथियों, भारत ने सिक्के की दशमलव प्रणाली को कब बदला? तो उन्नीस सौ सत्तावन के अप्रैल माह में बदला, इसलिए आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर बी हो जाता है। उसके बाद देखिए कि भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त ने दिल्ली केंद्रीय विधानसभा में स्मोक बम फेंके, वे किसका विरोध कर रहे थे, बताइए भाई। चलिए तो किसका विरोध कर रहे थे आपसे पूछा जा रहा है, तो आंसर आपका जो जाएगा वो trade dispute bill and public safety bill का विरोध कर रहे थे, इसलिए आंसर अगर आपका है option number B, option number C तो बिल्कुल करेक्ट है। चलिए उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न है कि जलियांवाला बाग हत्याकांड के लिए जिम्मेदार जनरल डायर की हत्या इनमें से किसने की थी? तो जनरल डायर की साथियों हत्या किसने की थी आपसे पूछा जा रहा है। जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? तो 1919 में हुआ था, आपको ध्यान रखना है। अगर बात करें साथियों यहाँ पर सरदार ऊधम सिंह की, तो सरदार ऊधम सिंह इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर है। जनरल डायर की हत्या किसने की थी? तो सरदार ऊधम सिंह ने जनरल डायर की हत्या की थी। उसके बाद देखिए अगला प्रश्न है कि भारतीय राष्ट्रीय ध्वज यानी कि तिरंगा मैडम भिकाजी के द्वारा कहाँ और कब फहराया गया था? तो कहाँ फहराया गया था साथियों? जर्मनी में फहराया गया था। और कब फहराया गया था? तो 1907 में फहराया गया था। तो आंसर यहाँ पर जो जा रहा है वो ऑप्शन नंबर डी के साथ जा रहा है, जो कि बिल्कुल करेक्ट है। अब उसके बाद देखिए युवा बंगाल आंदोलन साथियों किसने शुरू किया था, ये आपसे पूछा जा रहा है, तो बताने की कोशिश कीजिए, बताइए। चलिए तो यहाँ पर अगर हम लोग बात करें ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने, डेनिस क्लाइव या राजा राममोहन राय या हेनरी विवियन डेरोजियो, आंसर आपका जो जाएगा वो किस ऑप्शन के साथ जाएगा ये आपसे पूछा जा रहा है, बताइए। चलिए तो आप लोग ध्यान रखेंगे हेनरी विवियन डेरोजियो इनका नाम है और इन्होंने ही युवा बंगाल आंदोलन शुरू किया था। तो आंसर यहाँ पर आपको ऑप्शन नंबर डी के साथ जाना चाहिए। नेक्स्ट नंबर का प्रश्न है कि 1928 में हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन आर्मी की स्थापना दिल्ली में हुई थी और दिल्ली में साथियों कहाँ पर हुई थी आपसे पूछा जा रहा है, बताइए। चलिए अगर बात करें साथियों तो चंद्रशेखर आजाद के नेतृत्व में साथियों कहाँ पर की गई थी? दिल्ली के फिरोज शाह कोटला मैदान में हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना की गई थी। इसका नाम बदलकर साथियों क्या हो गया था? हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन हो गया था। ठीक है साथियों, तो यहाँ पर आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा और जिनका भी आंसर यहाँ पर सी है तो बिल्कुल करेक्ट है। अब उसके बाद देखेंगे अगले नंबर का प्रश्न कि झांसी की रानी लक्ष्मीबाई किस युद्ध में शहीद हुई थी? तो किस युद्ध में शहीद हुई थी आपसे पूछा जा रहा है, बताने की कोशिश करेंगे आप सभी लोग, बताइए। चलिए देखिए अगर बात करें इनके जन्म की तो साथियों वाराणसी उत्तर प्रदेश में इनका जन्म हुआ था और वाराणसी को क्या कहा जाता है? मोक्ष नगरी कहा जाता है, ये बात आपको ध्यान रखना है। लेकिन इनकी मृत्यु कहाँ पर हुई थी? तो मध्य प्रदेश के ग्वालियर में इनकी मृत्यु हुई थी। और कब इनकी मृत्यु हुई थी? तो अठारह सौ अट्ठावन में इनकी मृत्यु हुई थी। इनकी उन्होंने अठारह सत्तावन की क्रांति का साथियों, ठीक है, इन्होंने भाग लिया था उसमें और उसके एक साल बाद यानी कि अठारह सौ अट्ठावन में इनकी मृत्यु हो गई, ये शहीद हो गई कह सकते हैं। चलिए अब उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, बताइए भाई।
यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि चार्ल्स विल्किंस का भगवत गीता का अंग्रेजी संस्करण पहले किस वर्ष में प्रकाशित किया गया था, बताइए। चार्ल्स विल्किंस का जो भगवत गीता का अंग्रेजी संस्करण इन्होंने किया था, भगवत गीता को अंग्रेजी में इन्होंने साथियों जो संस्करण निकाला था, इसके पहले किस वर्ष में इसको प्रकाशित किया गया था? तो सत्रह सौ पचासी में इसको प्रकाशित किया गया था, ये बात आपको ध्यान रखना है। इसलिए आंसर आपका किस ऑप्शन के साथ जाएगा? ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा। अगर बात करें साथियों गीता का, तो गीता का फारसी में अनुवाद किसने करवाया था? तो दारा शिकोह ने किया था गीता का फारसी में अनुवाद। उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न है कि भारतीय स्वतंत्रता के दौरान समाचार पत्र यंग इंडिया को किसके द्वारा प्रकाशित किया गया था? तो यंग इंडिया को किसके द्वारा प्रकाशित किया गया था आपसे पूछा जा रहा है, बताइए। तो महात्मा गांधी जी के द्वारा समाचार पत्र है ये एक यंग इंडिया, इसको प्रकाशित किया गया था महात्मा गांधी जी के द्वारा। इसलिए आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी के साथ। अगर महात्मा गांधी जी की बात करें, इन्होंने और कौन-कौन से समाचार पत्र प्रकाशित करवाए थे, तो नवजीवन और हरिजन, ये दो समाचार पत्रों के नाम भी आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देखिए कि निम्नलिखित में से किसने 1914 में कॉमनवील नाम की साप्ताहिक समाचार पत्र की स्थापना की थी, बताइए। इस क्वेश्चन का साथियों राइट आंसर आपका क्या हो सकता है बताने की कोशिश करेंगे। तो एनी बेसेंट अगर आपका उत्तर जा रहा है तो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। यानी कि 1914 में कॉमनवेल नाम की साप्ताहिक समाचार पत्र की स्थापना किसने की थी, तो एनी बेसेंट ने की थी। उसके बाद देखिए साथियों वर्ष, वर्ष 1778 ईस्वी में अंग्रेजों ने कहां पर पहली प्रिंटिंग प्रेस की स्थापना की थी, बताइए। तो कहां पर की थी साथियों, कलकत्ता में की थी। इसलिए आंसर आपका किस ऑप्शन के साथ जाएगा, ऑप्शन नंबर बी के साथ जाएगा। भाई बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। बहमनी राज्य की, बहमनी साम्राज्य की स्थापना किसके द्वारा की गई थी आपसे पूछा जा रहा है। अलाउद्दीन बहमन शाह के द्वारा, मीर जाफर के द्वारा, मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा या फिरोज शाह बहमनी के द्वारा। तो आंसर साथियों यहाँ पर आपका जो जाएगा वो आपको ध्यान क्या रखना है, आपको ध्यान ये रखना है कि अलाउद्दीन बहमन शाह के द्वारा बहमनी राज्य की स्थापना की गई थी। ठीक है, तो इसलिए आंसर अगर आपका है यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए तो बिल्कुल करेक्ट है। अगर बात करें साथियों बहमनी राज्य की स्थापना किसके शासनकाल में हुई, तो मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में हुई। और विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किसके शासनकाल में हुई, तो मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में हुई। तो ये दोनों इंपॉर्टेंट पॉइंट भी आप लोग ध्यान रखेंगे। उसके बाद देखिए कि किस साम्राज्य की स्थापना तेरह में हसन गंगू ने की थी, बताइए। चलिए क्या होगा साथियों, इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर बताने की कोशिश करेंगे। यहां पर अगर बात करें, यहां पर मैंने आपको यह बताया था कि बहमनी साम्राज्य की स्थापना या बहमनी साम्राज्य की स्थापना साथियों किसने की थी, तो अलाउद्दीन बहमन शाह ने की थी। इनका साथियों नाम क्या था, इनको हसन गंगू भी कहा जाता था। तो वही प्रश्न आपसे पूछ लिया गया है कि किस साम्राज्य की स्थापना हसन गंगू ने तेरह ईस्वी में की थी? तो बहमनी साम्राज्य की स्थापना हसन गंगू ने साथियों तेरह ईस्वी में की थी। इनको अलाउद्दीन बहमन शाह भी कहा जाता है। तो दोनों ही बातें आप लोग ध्यान रखेंगे। उसके बाद देखिए साथियों, अगले नंबर का प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है कि कृष्णदेव कृष्णदेव जो थे साथियों किस साम्राज्य के शासक थे? तो कृष्णदेव राय जो थे ये विजयनगर साम्राज्य के एक महान शासक थे, ये बात आपको ध्यान रखना है। इसलिए आंसर आपका किस ऑप्शन के साथ जाएगा? ऑप्शन नंबर बी के साथ जाएगा। और जिनका भी आंसर यहाँ पर बी है तो बिल्कुल करेक्ट है। अगर कृष्णदेव राय की यहाँ पर बात करते हैं साथियों तो आपको ध्यान रखना है कि इनकी आमुक्त माल्यद एक रचना है जो किसके द्वारा लिखी गई है? कृष्णदेव राय के द्वारा लिखी गई है, बात भी आपको ध्यान रखना है। चलिए उसके बाद देखेंगे अगले नंबर का प्रश्न के निम्नलिखित में से किसने साहित्य अमुक्त माल्यद पर मध्ययुगीन ग्रंथ संकलित किया है? तो किसने किया है साथियों? अभी मैंने आपको बताया था कृष्ण कृष्णदेव राय ने किया है, इसलिए आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर बी के साथ जाएगा। अगर पूछ ले साथियों अमुक्त माल्यद ग्रंथ के रचनाकार कौन है तो कृष्णदेव राय बताना। अगर पूछ ले कि किसने अमुक्त माल्यद पर मध्ययुगीन ग्रंथ संकलित किया था तब भी कृष्णदेव राय ही आपको बताना है। उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न है साथियों, जो गोलकुंडा किला है ये किस राज्य में स्थित है बताइए। तो गोलकुंडा किला मध्य प्रदेश में, तेलंगाना में, कर्नाटक में या बिहार में स्थित है। तो आंसर आपका किस ऑप्शन के साथ जाना चाहिए? तेलंगाना के साथ आपका आंसर जाना चाहिए, यानी कि गोलकुंडा का किला जो है वो तेलंगाना में स्थित है। भाई बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। अब उसके बाद देखिए कि 1600 से 1700 की अवधि के धार्मिक शिक्षक मियां मीर किस राज्य से संबंधित है बताइए। तो किस राज्य से संबंधित है? पंजाब से संबंधित है, ये बात आपको ध्यान रखना है। आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी के साथ। अजमेर में इनमें से किस सूफी संत से संबंधित है? अजमेर जो है साथियों राजस्थान का हृदय कहा जाता है इसको। और ये अगर बात करें साथियों ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह कहाँ पर स्थित है तो अजमेर शरीफ में स्थित है। निजामुद्दीन औलिया की दरगाह कहाँ पर स्थित है तो दिल्ली में स्थित है, ये बात भी आपको ध्यान रखना है। और निजामुद्दीन औलिया के शिष्य साथियों कौन थे? अमीर खुसरो थे, ये बात आपको ध्यान रखना है। और अमीर खुसरो को साथियों क्या कहा जाता है? कव्वाली का जनक कहा जाता है। उसके बाद देखिए संत कबीर का जन्म कहां पर हुआ था आपसे पूछा जा रहा है। तो संत कबीर का जन्म साथियों कहां पर हुआ था जल्दी से बताने की कोशिश करेंगे। इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका क्या हो सकता है बताइए। चलिए तो अगर बात करें साथियों वाराणसी में इनका जन्म हुआ था कहां पर? जो कबीर दास थे इनका जन्म कहां पर हुआ था? वाराणसी में हुआ था। वाराणसी को मोक्ष नगरी कहा जाता है, ये बात आपको ध्यान रखना है। वाराणसी में लहर तारा में इनका जन्म हुआ था, ठीक है साथियों। उसके बाद अगर बात करें यहाँ पर इनकी मृत्यु कब हुई तो मगहर में इनकी मृत्यु हुई, ये भी आपसे पूछा जाता है। उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है। आपसे पूछा यह जा रहा है कि मुगल साम्राज्य की स्थापना किसके द्वारा की गई? बाबर के द्वारा, हुमायूं के द्वारा, अकबर के द्वारा या शाहजहां के द्वारा? बताइए। मुगल साम्राज्य की स्थापना किसने की थी? तो साथियों बाबर ने की थी, यह बात आपको ध्यान रखना है। इसलिए आंसर अगर आपका यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए है तो बिल्कुल करेक्ट है। अब उसके बाद देखिए आज की क्लास का अंतिम प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है। खानवा का युद्ध जो हुआ था ये कब हुआ था और किसके बीच लड़ा गया था? तो खानवा का युद्ध हुआ था कब? पंद्रह ईस्वी में हुआ था। किसके बीच लड़ा गया था? तो बाबर और राणा सांगा के बीच लड़ा गया था, ये बात आपको ध्यान रखना है। विजयी कौन रहा था? तो बाबर इसमें विजयी रहे थे। ठीक है, तो जितनी तीन पॉइंट में मैंने आपको बताया है वो आपको ध्यान रखना है कि 1527 में हुआ खानवा के युद्ध, बाबर और राणा सांगा के बीच हुआ, बाबर इसमें विजयी रहा। चलिए, तो ये साथियों सामान्य ज्ञान के 50 अति महत्वपूर्ण प्रश्न आप सभी के लिए परीक्षा के लिए साथियों कराए गए आपको। तो उम्मीद करता हूं क्लास आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो क्लास को लाइक करके एक बार क्लास को शेयर करेंगे। मिलते हैं हम सभी लोग आने वाली वीडियो में। जय हिंद साथियों।
सब्सक्राइब करें गुरुजी वर्ल्ड और बेल आइकन को प्रेस करें सबसे पहले सिलेक्शन के लिए।